नमस्कार दोस्तों, अंधेर नगरी और चौपट राजा वाला माहौल चरम पर था। राजा आंखें मूंदे हुए था। राजा के करीबी सत्ता के अहंकार में अंधे हो चुके थे। अमृतकाल अनलिमिटेड अंधेर गर्दी काल में पूरी तरह से तब्दील हो चुका था। बेटियां अब जंतर मंतर पर लड़ने के बजाय खेल और संघर्ष का मैदान छोड़ करके भागने लगी थी। राजा जब पूरी तरह से धृतराष्ट्रता का शिकार हो गया, तब sakshi malik नाम की कुश्ती खिलाड़ी ने हमेशा के लिए कुश्ती छोड़ दी। राजा जब से गद्दी पर बैठे तब से धृतराष्ट्रता का शिकार थे। उनको अपनी साक्षी बिटिया का हमेशा के लिए कुश्ती का खेल छोड़ देना दिखाई नहीं दिया। राजा को जनता की चीख पुकार, प्रजा की पुकार सब कुछ साजिश लगता है। इसीलिए राजा ने अपने प्यादे का ही साइड लिया और साक्षी को खेल छोड़ करके भागने दिया। जब राजा पूर्ण रतौंधी का शिकार हो गया तो दूसरे कुश्ती पुत्र बजरंग पुनिया ने राजा के महल के आगे अपना पद्मश्री त्याग दिया। इस बार राजा को कुछ धक्का लगा। किसी ने राजा को समझाया होगा कि धृतराष्ट्र महोदय 24 के चुनाव अब सिर पर है, कुछ तो कीजिए। तो सोचिए दोस्तों, जिस राजा ने आज तक प्रजा को छोड़कर सिर्फ अपने प्यादे को प्यार किया, जिस राजा के नारे में बेटी बचाओ था, उस राजा ने आज तक बेटियों की आवाज नहीं सुनी। वो राजा चुनाव पास देख करके घबरा गया। राजा ने अपनी शक्ति का प्रयोग किया और अपने प्यादे के रेसलिंग फेडरेशन का हो चुका चुनाव ही रद्द कर दिया। राजा प्यादे प्रेम में कह सकता था कि प्यादे का करीबी चुनी हुई प्रक्रिया से ही चुना गया है, लेकिन राजा को 24 का खौफ था। जाटों के वोट पर चोट होती दिखाई देने लगी थी। इसीलिए राजा ने कुछ देर के लिए धृतराष्ट्रपंथी को किनारे रखकर चींटी पर न्याय की बात कर ली। लेकिन राजा के मुंह लगे प्यादों को राजा का ये डिसीजन बिल्कुल रास नहीं आया। इसीलिए अब राजा के इस निर्णय को कोर्ट में चुनौती देने की तैयारी चल रही है। राजा के प्यादे राजा के खिलाफ ही कोर्ट जाने का मन किस लिए बना रहे हैं, उसको भी थोड़ा डिटेल में समझ लीजिए। दोस्तों, राजा के प्यादे राजा के खिलाफ ही कोर्ट जाने का मन किस लिए बना रहे हैं, उसको भी थोड़ा डिटेल में समझ लीजिए। दोस्तों, राजा के खेल मंत्रालय ने बृजभूषण सिंह और उनके करीबी के खिलाफ बड़ा फैसला लिया है। उसने तुरंत चुने गए भारतीय कुश्ती संघ को निलंबित कर दिया। पहलवानों के विरोध के बाद भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह को कुश्ती संघ के अध्यक्ष के पद से हटा दिया गया था। उसके बाद चुनाव हुआ और बृजभूषण शरण सिंह के ही करीबी Sanjay Singh चुनाव जीत गए। Sanjay Singh के अध्यक्ष बनने के बाद दिग्गज पहलवान sakshi malik ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुश्ती छोड़ने का ऐलान कर दिया था। उनके बाद बजरंग पुनिया ने भी अपना पद्मश्री लौटा दिया था।
उनके अलावा हरियाणा के पैरा एथलीट वीरेंद्र सिंह ने पद्मश्री लौटाने का ऐलान कर दिया था। सरकार को जब होश आया तो नियमों की अवहेलना का कारण बताते हुए कुश्ती संघ को निलंबित कर दिया गया। कहा गया कि नए चुने गए कुश्ती संघ के पहलवानों को तैयारी के लिए पर्याप्त नोटिस दिए बिना अंडर 15 और अंडर 20 राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के आयोजन की जल्दबाजी में घोषणा की थी। खेल मंत्रालय के एक अधिकारी ने बताया, नए निकाय ने Wrestling Federation of India के संविधान का पालन नहीं किया है। हमने फेडरेशन को समाप्त नहीं किया है, बल्कि अगले आदेश तक निलंबित कर दिया है। उन्हें बस उचित प्रक्रिया और नियमों का पालन करने की जरूरत है। अब सोचिए दोस्तों, जो महिला पहलवान धरने पर बैठी रह गई, जिनकी वो जूतों के नीचे कुचला गया, रौंदा गया, उनकी नहीं सुनी गई। लेकिन आज सरकार को बैकफुट पर क्यों आना पड़ा, सोचिए। खैर, निलंबन का जो बहाना बनाया जा रहा है उसमें कहा जा रहा है कि बृजभूषण शरण सिंह के करीबी WFI के नवनिर्वाचित अध्यक्ष Sanjay Singh को जिस दिन अध्यक्ष चुना गया था उस दिन उन्होंने घोषणा की थी कि कुश्ती के लिए अंडर 15 और अंडर 20 के राष्ट्रीय मुकाबले नंदिनी नगर यानी कि बृजभूषण भैया के गोंडा में कराने का ऐलान कर दिया था। ये घोषणा जल्दबाजी में की गई थी। WFI के संविधान की प्रस्तावना के खंड 3 के अनुसार ये बिल्कुल ठीक नहीं था, इसीलिए राजा ने प्यांदे की फेडरेशन का चुनाव ही निलंबित कर दिया। देखिए, राजा को कमी निकालने में सेकंड का भी समय नहीं लगता, लेकिन राजा हर पीड़ित के भीतर, हर गुहार लगाने के भीतर अपना दुश्मन देख लेता है। राजा को जब लगता है कि अब कुर्सी खतरे में है गुरु, तब राजा को तपस्या में कुछ कमी दिखाई दे जाती है, जैसे किसान आंदोलन में दिखाई दी थी, जैसे अब जाकर के बृजभूषण जी के आदरणीय Sanjay Singh में दिखाई दी है। कुश्ती सिंह को निलंबित किए जाने के बाद पहलवान बजरंग पुनिया ने कहा है ये सही निर्णय लिया गया है। जो हमारी बहन बेटियों के साथ अत्याचार हो रहा है उसके खिलाफ संबंधित लोगों को पूरी तरह से हटाया जाना चाहिए। सैनिकों और खिलाड़ियों से ज्यादा मेहनत कोई नहीं करता। हमें देशद्रोही कहा गया, हम ऐसे नहीं हैं। हमें पुरस्कार जीतने पर मिला है, हम उसे वापस भी ले सकते हैं, हम सम्मान वापस ग्रहण कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। चलते हैं। राम राम, दो सलाम, जय हिंद।